जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel Sarkari Job and Job पर। दोस्तों बात करते हैं कांस्टेबल जीडी के 26,146 पदों पर आवेदन शुरू हो गए हैं। जो आपकी कांस्टेबल जीडी की भर्ती है उसमें 26,146 पदों पर फिर से एक नई भर्ती निकली है जिन पर आवेदन शुरू हो गए हैं। बात कर लेते हैं इस भर्ती के बारे में। तो दोस्तों कर्मचारी चयन आयोग ने सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स यानी सीएपीएफ व एसएसएफ में कांस्टेबल के कांस्टेबल के जनरल ड्यूटी यानी जो जीडी भर्ती है उसके और असम राइफल में राइफलमैन के जीडी पदों के लिए 2023 के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे हैं। यानी कि जो भर्ती है उस पर ऑनलाइन आवेदन मांगे हैं और जो पद हैं आपके वो हैं 26,146 पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन आपके 31 दिसंबर की रात से 11 बजे तक 11 बजे तक किए जाएंगे और ऑनलाइन फ़ीस 1 जनवरी की रात 11 बजे तक जमा की जाएगी। तो आपकी जो भर्ती है दोस्तों इसमें आपके आवेदन शुरू हो गए हैं। आपके जो आवेदन है वो 31 दिसंबर के यानी कि दिसंबर के 31 तारीख तक आपके आवेदन होंगे और फीस आपकी जो होगी वो 1 जनवरी तक आपकी फ़ीस जमा की जाएगी। आगे बात कर लेते हैं, ऑनलाइन आवेदन में त्रुटि संशोधन के लिए 4 जनवरी से 6 जनवरी की रात 11 बजे तक मौका मिलेगा। अगर आप आवेदन कर रहे हो किसी प्रकार की त्रुटि हो जाए तो उसका जो संशोधन है वो 4 जनवरी से 6 जनवरी के मध्य किया जाएगा। पहले चरण की कंप्यूटर आधारित परीक्षा फरवरी मार्च 2024 में प्रस्तावित है, यानी जो आपकी परीक्षा है वो फरवरी से मार्च तक होने वाली है। कंप्यूटर आधारित परीक्षा होगी और अंग्रेजी और हिंदी के अलावा तेरह क्षेत्रीय भाषाओं को भी तेरह क्षेत्रीय भाषाओं को भी रखा गया है। और 26,146 पदों में से पुरुष व महिला श्रेणी में जो पद बांटे हैं वो इस प्रकार हैं। 23,346 व 2,799 पद शामिल हैं। पुरुष अनारक्षित में 9,626 पद हैं। ओबीसी वर्ग में 4,776 पद हैं और ईडब्ल्यूएस में आपके 3,257 पद हैं। वही बात करें एसएससी सॉरी एससी तो एससी वर्ग में 3,334 पद हैं। वे एसटी में जो एसटी वर्ग हैं उनके लिए 2,354 पद इसमें रखे गए हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से इस भर्ती में जो कैटेगरी वाइज पद को बांटा गया है तो आपको इस प्रकार से ये पद को इसमें बांट दिया है किस कैटेगरी में किसने पद रखे गए हैं। दोस्तों इसमें कांस्टेबल जीडी के जो पद हैं इसमें आपके 26,146 पदों को रखा गया है और जो आपके पद हैं ये कैटेगरी वाइज इन्हें बांट दिया गया है। आपके आवेदन शुरू हैं, आप आवेदन अपना कर सकते हैं दोस्तों। और आपका जो पेपर है वो आपका फरवरी से लेकर के मार्च के महीने तक 2024 में होने वाला है। तो दोस्तों आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। जीडी के लिए है भर्ती।
और दोस्तों इसका जो पेपर है वो फरवरी से मार्च तक होगा, इसकी भी आप तैयारी कर लें क्योंकि पेपर भी जल्द होने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे नेक्स्ट भर्ती के बारे में। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।